छात्रों नमस्कार। ऑनलाइन क्लास के लिए स्वागत है आप सबका। आज चौथी हिंदी पाठ्य पुस्तक से दूसरा पाठ MADHUR VAANI the sweet voice का पाठ को देखेंगे। छात्रों, पाठ को ध्यानपूर्वक दृष्टि से देखो। पाठ का नाम है MADHUR VAANI। MADHUR VAANI। एक राजा जंगल में शिकार खेलने गया। एक राजा कहाँ गया? जंगल शिकार करने। शिकार का अर्थ क्या है? जंगल का अर्थ क्या है? फॉरेस्ट। शिकार करने गया। शिकार का अर्थ है हंटिंग। ये आखेट, आखेट का अर्थ होता है हंटिंग। शिकारी को जाते हैं ना, उन जमानों में राजा जंगल को जाके क्या करते थे? जानवरों को और पक्षियों को, पशुओं को क्या करते थे? देखने जाते थे और मारने, गोली मारने जाते थे उन दिनों में। लेकिन आज मना है, आज जानवरों को मारना मना है। एक राजा जंगल में शिकार खेलने गया, उसके साथ उसके दो सेवक भी थे। राजा के साथ कितने सेवक थे? दो सेवक थे। राजा के साथ ये दो सेवक भी गए। शिकार खेलते खेलते वे घने जंगल में पहुंच गए। घने जंगल में झाड़ों की झुंड रहती है, वहां पर रास्ता बिगड़ा हुआ रहता है। ऐसा रास्ता बिगड़ा हुआ जंगल को घने जंगल कहते हैं। राजा शिकार खेलते खेलते वे घने जंगल में पहुंच गए। गर्मी के दिन थे। वो दिन कैसे थे? गर्मी बहुत हो रही थी, गर्मी के दिन थे। उनको बहुत जोर की प्यास लगी थी। किसको प्यास लगी थी? राजा को प्यास लगी थी, बहुत जोर की प्यास। प्यास जोर से लग रही थी। पा, वे पानी की खोज में इधर उधर भटकते रहे। पानी के लिए, पानी पीने के लिए राजा उधर इधर देखने लगे, कहाँ पानी मिलता। प्यास का अर्थ होता है पानी की तलब, तृष्ट कहते हैं। पानी की तलब, पानी की प्यास लगी है। किसको? राजा को लगी। पानी के लिए उधर इधर ढूंढ रहे हैं, भटक रहे हैं, लेकिन उन्हें कहीं पानी नहीं मिला। लेकिन राजा उधर इधर देखने पर भी पानी नहीं मिला।
थोड़ी सी दूरी पर उन, उन्हें एक कुटिया दिखाई पड़ी। राजा को क्या दिखाई पड़ी? एक कुटिया, एक क्या बोलते पानी का खोह दिखा, जहां पानी दिख रहा था। राजा ने सेवकों को उस कुटिया से पानी लाने के, पानी लेने भेजा। राजा सेवकों को बुलाकर कहा कि पानी लेके आओ उस कुटिया से। कुटिया में सन्यासी बैठे थे। वहां पर एक कुटिया, कुटिया का अर्थ होता है एक झोपड़पट्टी, एक झोपड़ी, एक हट। जो क्या होता है वहां पर? कुटिया का अर्थ क्या है? एक झोपड़ी, एक हट। झोपड़ी के पास पानी दिखा राजा को। सैनिकों को पास बुलाकर क्या कहा? जाके पानी लेके आओ। वहां पर एक पानी दिखा था। कुटिया में सन्यासी बैठे थे। उस कुटिया में, उस हट में क्या है? सन्यासी बैठे थे, एक साधु बैठे थे, एक साधु बैठे थे। सेवक कितने थे? दो सेवक थे। कुटिया में सन्यासी बैठे थे। दोनों सेवक कुटिया के अंदर गए और बोले, दोनों सेवक कुटिया के अंदर, उस झोपड़ी में अंदर गए, जाकर इस प्रकार बोले, अरे बुढ़े सन्यासी, ओ ओल्ड है आप। सन्यासी कैसे है? ओल्ड है साधु। साधु को क्या कहते हैं इंग्लिश में? एन एसिटिक, एसिटिक, एसेटिक। साधु को एसेटिक कहते हैं। ये साधु कैसे हैं? ओल्ड है, बूढ़े है। बूढ़े सन्यासी, तेरे पास घड़े में पानी है। वो पाट में घड़ा, पानी का घड़ा, मट्टी का घड़ा, पानी है। थोड़ा पानी हमें भी दे दो, थोड़ा पानी हमें भी दे दो। हमारा राजा बहुत प्यासा है। हमारा राजा कैसा है? बहुत प्यासा है। सन्यासी ने गुस्से में कहा। सन्यासी क्या कहा? गुस्से में, बहुत एंग्री हो, गुस्सा आया। मेरे पास पानी नहीं है, मेरे पास पानी नहीं है, चलो चले जाओ यहां से, गो देर, यहां से चले जाओ। दोनों सेवक राजा के पास लौट आए और उन्हें सारी बात बताई। जब साधु कहा चले जाओ तो दोनों लौटकर राजा के पास गए, जाकर सारी बात बताई। कौन सी बात बताई? साधु ने पानी ना देने की बात बताई। थोड़ी देर बाद राजा स्वयं उस कुटिया में गए।
थोड़ी देर बाद, थोड़ी समय में ही राजा कहाँ गए? कुटिया में गए, वो झोपड़ी में गए, वो हट में गए। उसने कहा, महात्मा, महात्मा, हमें बहुत जोर की प्यास लगी है। महात्मा, हमें बहुत जोर से प्यास लगी है, अगर आप थोड़ा पानी दे दो तो आपकी बड़ी कृपा होगी। कृपा का अर्थ होता है दया। हमें जोर से प्यास लगी है, थोड़ा पानी दे दें तो बड़ी कृपा होगी। किसने कहा? राजा ने कहा। किससे कहा? साधु से कहा। सन्यासी ने राजा को पानी दे दिया। सन्यासी क्या करें? राजा की बात को सुनकर पानी दे दिया। राजा ने पूछा, फिर राजा पूछा, आपने मुझे तो पानी दे दिया, लेकिन मेरे सेवकों को पानी देने से मना कर दिया था। आप तो मुझे पूछने पर पानी दिए, लेकिन मेरे सेवकों को पानी पूछने पर क्यों मना कर दिए? देखिए यहां पर पॉइंट, मैं पानी पूछने पर मुझे तो पानी दे दिए, लेकिन मेरी सेवकों ने, मेरे सेवकों ने पानी पूछने पर मना कर दिया। इसका क्या कारण था? इसका रीजन क्या था? कारण क्या था महात्मा? सन्यासी बोले, सन्यासी बोले राजा से इस प्रकार बोले, हे राजा, हे राजा, आपके सेवकों की वाणी कटु थी। आपके सेवकों की वाणी, वॉइस कैसी थी? कटु थी, कठोर थी, अच्छा नहीं थी, उनकी बातचीत अच्छी नहीं थी। कटु वाणी से कोई भी आदमी दूसरे से अपना काम नहीं करवा सकता। कटु वाणी से, दुखी वॉइस से, जो हार्ड वॉइस करता है, घट बोलता है, उससे कुछ भी हासिल नहीं कर सकते। आदमी दूसरे से अपना काम नहीं करवा सकता, दूसरों से ऐसा काम नहीं करवा सकते।
आपकी वाणी मधुर है, आपकी वॉइस कैसी है? स्वीट है। आपके सेवकों की वॉइस कैसी थी? कटु थी। इसीलिए मैंने आपको पानी दे दिया, इसीलिए मैंने आपको, किसने किससे कहा? साधु ने राजा से कहा, इसीलिए मैंने आपको पानी दे दिया। राजा ने सन्यासी से अपने सेवकों की तरफ से क्षमा मांगी। राजा ने सन्यासी से, उस साधु से, अपने सेवकों के तरफ से, मेरे सेवकों की तरफ से माफी कर दो, क्षमा कर दो प्रभु, हे महात्मा क्षमा कर दो, मेरे सेवकों की गलती हुई, उनकी तरफ से मैं आपसे क्षमा मांगता हूं। उसने जाकर सेवकों को खूब डांटा, खूब ज्यादा डांटा। जाकर अपने राज्य जाके, राज्य को जाके सेवकों को, आप लोग साधु से अच्छा बिहेव नहीं करें, प्यार से बात करना, मधुर वाणी से बात करना, लेकिन आप कटु कटु बातों से, दिल को तकलीफ होने की बातों से, जोर से, घट से बात करने से साधु को तकलीफ हुई, इसीलिए उन्होंने पानी देने से इनकार कर दिया, मना कर दिया। मैं जाकर तुम्हारी तरफ से क्षमा करो, माफी मांगा। साधु ने इस प्रकार बोला। उसने जाकर सेवकों को खूब डांटा। राजा अपने सेवकों को खूब डांटकर ऐसा नहीं करना चाहिए बोल के कहा। छात्रों, कैसा लगा ये पाठ? फिर एक बार देखिए। एक राजा जंगल में शिकार खेलने गया, उसके साथ उसके दो सेवक भी थे। शिकार खेलते खेलते वे घने जंगल में पहुंच गए। गर्मी के दिन थे, उनको बहुत जोर की प्यास लगी थी। वे पानी की खोज में इधर उधर भटकते रहे, लेकिन उन्हें कहीं पानी नहीं मिला। थोड़ी सी दूरी पर उन्हें एक कुटिया दिखाई पड़ी। राजा ने सेवकों को उस कुटिया से पानी लेने भेजा। कुटिया में सन्यासी बैठे थे। दोनों सेवक कुटिया के अंदर गए और बोले, अरे बुढ़े सन्यासी, तेरे पास घड़े में पानी है, थोड़ा पानी हमें भी दे दो, हमारा राजा बहुत प्यासा है।
संन्यासी ने गुस्से में कहा, मेरे पास पानी नहीं है, चले जाओ यहाँ से। दोनों सेवक राजा के पास लौट आए और उन्हें सारी बात सुनाई। थोड़ी देर बाद राजा स्वयं उस कुटिया में गए। उसने कहा, महात्मा, हमें बहुत जोर की प्यास लगी, जोर की प्यास लगी है, अगर आप थोड़ा पानी दे दें तो आपकी बड़ी कृपा होगी। संन्यासी ने राजा को पानी दे दिया। राजा ने पूछा, आपने मुझे तो पानी दे दिया, लेकिन मेरे सेवकों को पानी देने से मना कर दिया था, इसका क्या कारण था? संन्यासी बोले, हे राजा, आपके सेवकों की वाणी कटु थी। कटु वाणी से कोई भी आदमी दूसरे से अपना काम नहीं करवा सकता। आपकी वाणी मधुर है, इसीलिए मैंने आपको पानी दे दिया। राजा ने संन्यासी से अपने सेवकों की तरफ से क्षमा मांगी। उसने जाकर सेवकों को खूब डांटा। क्षमा करना का अर्थ होता है टू बिग पार्डन। क्षमा का क्या होता है? किसी से भी गलती हो सकती है, उसे क्षमा कर देना चाहिए। किसी से भी गलती हो सकती है, इसीलिए कटु कड़वी बातें नहीं करनी चाहिए। जो मन दुख हो सकता है उसे बिटर कहते हैं। संन्यासी साधु है, एन एसेटिक कहते हैं। उसे घना गहरा सघन डेंस कहते हैं। सेवक नौकर ए सर्वेंट, जंगल वन ए फॉरेस्ट, मधुर मीठी स्वीट, वाणी जवाब वॉइस, कुटिया झोपड़ी ए हट, प्यास पानी की तलब थ्रिस्ट, शिकार अखेट हंटिंग, राजा शासक किंग। ओके, छात्र पाठ का नाम क्या है? मधुर वाणी। हमें किसी से भी मधुर वाणी में ही बात करना चाहिए। छात्रों नीचे एक बार देखिए, अभ्यास देखिए, एक्सरसाइज देखिए, इन प्रश्नों के उत्तर दीजिए। आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस।
Answer the following questions. First question क्या है? राजा जंगल में क्यों गया था? राजा जंगल में क्यों गया था? आंसर है उसका, राजा जंगल में शिकार करने के लिए गया था। उसका आंसर क्या है? पहला आंसर, राजा जंगल में शिकार करने के लिए गया था। सेकंड क्वेश्चन देखिए, राजा के साथ कौन-कौन थे? राजा के साथ कौन-कौन थे? राजा के साथ उसके दो सेवक थे। राजा के साथ कौन थे? उसके दो सेवक थे। तीसरा प्रश्न देखिए, राजा ने सेवकों को कुटिया में क्यों भेजा? राजा ने सेवकों को कुटिया में क्यों भेजा? आंसर, राजा ने सेवकों को कुटिया में पानी लाने के लिए भेजा। राजा ने सेवकों को कुटिया में पानी लाने के लिए भेजा। फोर्थ वन, संन्यासी ने राजा को पानी क्यों दे दिया? संन्यासी ने राजा को पानी क्यों दे दिया? आंसर है, संन्यासी ने राजा को पानी इसीलिए दे दिया क्योंकि राजा ने MADHUR VAANI में बोलते हुए पानी मांगा था। पानी कैसा मांगा? MADHUR VAANI में, स्वीट वॉइस में मांगा था। पांचवा क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन, इस कहानी से क्या शिक्षा मिलती है? इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है? इस कहानी से शिक्षा मिलती है कि हमें मीठी वाणी से बोलना चाहिए। हमें वॉइस कैसा रहना, हमारी वॉइस मीठी वाणी में बोलना चाहिए। नेक्स्ट, मात्राओं और अक्षरों को जोड़कर शब्द बनाइए। मात्राओं को joining the letters and vowel symbols given below. यहां क्या करना, मात्राओं को और अक्षरों को दोनों को मिलाना। मात्रा को पहचानते हैं आप? मात्राओं को पहचानते हैं? मात्राओं और अक्षरों को जोड़कर मात्राएं कैसे रहते हैं? ये मात्रा कहते हैं, इसे मात्रा कहते हैं। ये मात्रा कितने प्रकार के होते हैं? तेरह प्रकार के होते हैं। मात्रा कभी भी तेरह प्रकार के होते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह। तेरह मात्राएं होते हैं। ओके, इन मात्रों को अक्षरों से जोड़ना। अक्षर क्या है?
फॉर एग्जाम्पल अक्षर आम, ये अक्षर होता है। फॉर एग्जाम्पल अक्षर का दूसरा नाम शब्द। अक्षर कैसे बनते हैं? फॉर एग्जाम्पल स्वर से अक्षर बनते हैं। इन अक्षरों से हम क्या कहते हैं? एग्जाम्पल के तौर पर फॉर एग्जाम्पल ये अक्षर है। अक्षर में मात्रा मिलाने से क्या होता है? शब्द बनता है। अक्षर में मात्रा मिलाने से, जोड़ना, ज्वाइनिंग करना, मिलने से क्या होता है? एक शब्द बनता है। इसी प्रकार मात्राओं और अक्षरों को जोड़कर शब्द बनाए। Write words by joining the letters and vowel symbols given below. देखेंगे एग्जाम्पल के तौर पर हम थोड़े अक्षर और मात्राओं को मिलाकर देखेंगे कैसे रहते हैं। फॉर एग्जाम्पल देखिए, कृपा, ये कृपा है, कृपा है। कृपा में देखिए आप का का अक्षर पहले लिखते हैं, बाद में रू का मात्रा लिखते हैं, बाद में पा का प्रयोग करते हैं, बाद में आ की मात्रा लिखते हैं। इसमें क्या होता है, इन शब्दों को मिलाने से कृपा होता है। देखिए का का अक्षर लिखते हैं, रा की मात्रा लिखते हैं, फिर पा का व्यंजन लिखते हैं। ये सब क्या है? व्यंजन है। का से लेके ज्ञा तक इसे व्यंजन कहते हैं। छात्रों इसे क्या कहते हैं? व्यंजन कहते हैं। व्यंजन कितने होते हैं? 36 होते हैं। व्यंजन 36 होते हैं। स्वर कितने होते हैं? 13 होते हैं। स्वर कितने होते हैं? 13 होते हैं। टोटल मिला के कितने होते हैं? 49 होते हैं। टोटल 49 होते हैं। यहां पर क्या है? का का व्यंजन और रू की मात्रा, पा का व्यंजन और दीर्घ की मात्रा लगाने से क्या होता है? कृपा होता है। आप लोग एक बार देखिए। नेक्स्ट राजा, राजा का भी देखिए, रा प्लस ऐड करना, आ की मात्रा लगाना और जा लिखना व्यंजन प्लस आ की मात्रा लिखना, इससे क्या होता है? राजा होता है। स्वर व्यंजन ठीक प्रकार से आने से ही शब्द बनता है, नहीं तो शब्द बनना मुश्किल होता है। नेक्स्ट देखिए, यहां पर ई की मात्रा लिखते हैं। नेक्स्ट शा लिखते हैं। नेक्स्ट का का व्यंजन लिखते हैं। नेक्स्ट आ की मात्रा लिखते हैं। नेक्स्ट रा की मात्रा लिखते हैं। इससे क्या होता है? शिकार होता है। देखिए, शी का शिकार, शिकार बनता है। यहां पर क्या होता है? शिकार बनता है। नेक्स्ट क्या है? सेवक। से सा से, इससे वा, इससे का होता है। ये क्या है? कौन सी मात्रा है? एक ही मात्रा है, एक ही मात्रा है, एक ही मात्रा। इससे क्या बनता है? सेवक, सेवक, सेवक। मात्राओं को अक्षरों से जोड़ना, मात्रा को अक्षरों से जोड़ने से वो क्या होते हैं? शब्द बनते हैं। शब्द क्या होते हैं? समूह में बनके वाक्य बनते हैं, सेंटेंस बनते हैं। छात्रों, आप लोग इसे ध्यानपूर्वक दृष्टि से देखना। अक्षरों के समूह शब्द होते हैं, शब्दों के समूह वाक्य होते हैं। वो वाक्य क्या होते हैं? लाइंस होते हैं, पंक्ति कहते हैं। इसमें क्या करते हैं? सेंटेंस को लिखाया जाता है आप लोगों को। जैसे कि आप लोग कॉपी राइटिंग लिखते हैं, जैसे कि आप लोग पैराग्राफ लिखते हैं, इसी के तौर पर हमें क्या करते हैं, इसे सेंटेंस फॉर्म किया जाता है। सेंटेंस फॉर्म करने से पहले मात्रा को अक्षरों से मिलाना जरूरी है। इससे ही क्या होते हैं, शब्द बनाए जाते हैं। उसके एग्जाम्पल के तौर पर हमने कृपा देखा है, शिकार देखा है, राजा देखा है और सेवक भी देखा है। ये मात्राएं अत्यंत जरूरी है। एक शब्द में मात्रा लगाना जरूरी है। मात्रा ना लगाने से अर्थ बिगड़ जाता है। फॉर एग्जाम्पल देखिए, शत्रु है, शत्रु में रू की मात्रा ना लगाने से शत्रु बनता है, शत्रु बनता है। इसीलिए रू की मात्रा लगाना जरूरी है। मात्राओं का पढ़ना भी जरूरी होता है। नेक्स्ट देखिए, भाषा ज्ञान, लर्न द लैंग्वेज। क्या है भाषा की लैंग्वेज? एक बार देखिए, चित्रों को देखिए, उनके नाम पढ़िए। चित्रों के नाम देखकर हम क्या करना, उनके नाम पढ़ना। फॉर एग्जाम्पल देखिए, हमें चार चित्र दिया गया है। एक है राजा, एक है कुटिया, एक है घड़ा, एक है वन। ये चारों के एग्जाम्पल देके हमें इनसे नाम पूछने के लिए कहा है। आंसर देखिए, ऊपर ऊपर चित्रों के साथ दिए गए शब्द, ऊपर क्या-क्या दिए गए हैं? राजा को दिया गया है, कुटिया को दिया गया है, घड़ा दिया गया है, वन दिया गया है। व्यक्ति, वस्तुओं तथा स्थान के नाम है। व्यक्तियों और वस्तुओं तथा स्थान के नाम को क्या कहते हैं? संज्ञा कहते हैं। इसे इंग्लिश में नाउन कहते हैं। नाउन का अर्थ होता है संज्ञा कहते हैं। नाउन संज्ञा में क्या आते हैं? नाम आते हैं। किसी व्यक्ति का नाम आता है, किसी वस्तु का नाम आता है, किसी प्रदेश का नाम आता है। ऐसे आने वाले शब्दों को क्या कहते हैं हमें? नाउन कहते हैं। किसी भी नाम के लिए प्रयोग होने वाले शब्द को क्या कहते हैं? संज्ञा कहते हैं। The name of a person, place, thing और quality is called a noun. Noun का मतलब होता है कि संज्ञा, जो नाम का प्रयोग किया जाता है। संज्ञा कितने प्रकार होते हैं? तीन प्रकार के होते हैं। संज्ञा कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के होते हैं। पहला क्या है? जाति व्यक्तिवाचक संज्ञा। पहला क्या है? व्यक्तिवाचक संज्ञा होता है। दूसरा क्या है? जातिवाचक होता है। तीसरा क्या है? भाववाचक होता है। पहला क्या है? व्यक्तिवाचक होता है। छात्रों देखिए, संज्ञा कितने प्रकार के होते हैं? भेद, भेद का अर्थ होता है टाइप्स। संज्ञा कितने टाइप्स के होते हैं? थ्री टाइप्स के होते हैं। नंबर वन क्या है? व्यक्तिवाचक। दूसरा है जातिवाचक, तीसरा है भाववाचक। नंबर वन देखिए, विशेष व्यक्तियों, वस्तुओं के स्थानों के नाम व्यक्तिवाचक संज्ञा है। वहां पर क्या क्या आना चाहिए? व्यक्तियों के नाम आना चाहिए, वस्तुओं के नाम आना चाहिए, स्थानों के नाम आना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल देखिए, रामायण, श्री कृष्ण, दिल्ली, ताजमहल, व्यक्तियों के नाम आया है, वस्तुओं के नाम आया है, स्थानों के नाम आया है। व्यक्तियों के नामों के एग्जाम्पल क्या है? रामायण, श्री कृष्ण, और स्थान का नाम क्या है? दिल्ली है। वस्तु का नाम क्या है? ताजमहल है। व्यक्तिवाचक व्यक्तियों के नाम आते हैं। फॉर एग्जाम्पल देखिए, रमेश, रामू, श्रीकांत, ये पूरे व्यक्ति के नाम आ गए। नेक्स्ट, जातिवाचक संज्ञा है। एक ही प्रकार के प्राणियों में वस्तुओं, स्थानों के नाम क्या होते हैं? जातिवाचक होते हैं। एग्जाम्पल मछली, मछली की एक जाति होती है, एक जात होती है, उसकी कैस्ट होती है। आदमी, आदमी की भी जाति होती है, स्त्री जाति, पुरुष जाति।
स्त्री जाति और पुरुष जाति को क्या कहते हैं? जातिवाचक कहते हैं। ये व्यक्तिवाचक नहीं है। व्यक्तिवाचक में नाम लिया जाता है, जातिवाचक में जाति को, कैस्ट को मेंशन किया जाता है। शिकारी, शहर और वन, ये पूरे एग्जाम्पल है। तीसरा है भाववाचक। किसी प्राणी या वस्तु की स्थिति, भाव को दशा के लिए प्रयुक्त संज्ञा क्या कहते हैं? भाववाचक। भावात्मक दृष्टि से इसे क्या कहते हैं? भावात्मक संज्ञा कहते हैं। एग्जाम्पल, सुंदरता, ब्यूटीफुल, एक सुंदरता है, उसको देखने से मन क्या होता है? भावात्मक होता है। नेक्स्ट, बुढ़ापा। बचपन से जवानी, जवानी से बुढ़ापा, बुढ़ापा भी क्या होता है? भावात्मक संज्ञा होता है। नेक्स्ट, सुरक्षा, सेफ रहना, सेफ से रहना सुरक्षा भी होता है। मित्र से मित्रता होता है, मित्रता भी एक भावात्मक होता है। नेक्स्ट, सुगंध, फैली हुई, फैली हुई हवा को, जैसे हम बगीचे में जाते हैं, फैली हुई हवा को क्या कहते हैं? हमें सुगंध हवा कहते हैं। ये सुगंध शब्द भी क्या होता है? भावात्मक संज्ञा होता है। बुढ़ापा, सुंदरता, सुरक्षा, मित्रता, सुगंध, ये तीन भी भावात्मक संज्ञा कहलाते हैं। छात्रों, संज्ञा कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के होते हैं। एक है जातिवाचक, एक है व्यक्तिवाचक, दूसरा है जातिवाचक, तीसरा है भावात्मक। ओके छात्रों, और एक एक देखिए, दिए गए वाक्यों में से संज्ञा शब्द चुनकर लिखिए। नीचे चार, चार सेंटेंस दिए हैं, उसमें से संज्ञा को चुनकर हम क्या करना है? संज्ञा के नाम लिखना है, नाउन्स के नेम लिखना है। नंबर वन क्या है आप लोग देखिए, identify the nouns in the following sentence and write them in the given spaces. बाजू स्पेसेस दिया है आप लोगों के लिए, वो स्पेस में संज्ञा का नाम लिखना जरूरी है। देखिए, रानी चित्र बनाती है। रानी क्या करती है? चित्र बनाती है। या संज्ञा क्या है? रानी है और चित्र है। लिख लीजिए, रानी और चित्र है। दूसरा क्या है? राजा शिकार खेलता है। राजा कामा शिकार, राजा कामा शिकार। उसे बुढ़ापा आ गया है। उसे क्या आ गया है? बुढ़ापा आ गया है। आंसर क्या है? बुढ़ापा। मछली तैरती है, मछली तैरती है। यहां नाउन क्या है? मछली है।
दिए गए वाक्यों में से संज्ञा शब्द चुनकर लिखिए। फर्स्ट क्या है? रानी चित्र लिखना, उसके बाद राजा लिखना, उसके बाद बुढ़ापा लिखना, उसके बाद मछली लिखना। ये चार भी इनके एग्जाम्पल्स है। छात्रों, इस तरह हमने दूसरे पाठ के समाप्ति देखा है। पाठ को ध्यानपूर्वक दृष्टि से घर में पढ़ना और अच्छा अभ्यास करना। कल दूसरे पाठ से मिलेंगे, उसके लिए सबको धन्यवाद।